नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर परिचे दोस्तों पस्थेत हो दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों हम आप सभी से बात कर रहे हैं आज कल नई और शदियों को ले करके जो कि आपके लिए लाफकारी साव होती हैं दोस्तों नहीं नहीं यूं कहें कि पुरानी है लेकिन उनको जो यूज करने का ढंग है वो हम बताते हैं आप किस प्रकार से यूज करेंगे तो किस बीमारी में कौन-कौन से और श्रद यानि कि कौन-कौन से फल किन-किन बिमारियों को दूर करते हैं दोस्तों इसी क कब्ज नहीं रहती है आतें तथा पेट साफ हो जाता है दोस्तों यक्रित में सूजन या फिर पीलिया इसके लिए कुछ एक विधी हम आपको बताते हैं दोस्तों कि कैसे दूर कर सकते हैं विधी नमबर वन आवले का रस चोथाई कप एक गिलास गन्ने के रस में मिला कर पियें इस प्रकार नित्त्य तीन बार पीते रहने से पीलिया ठीक हो जाता है दोस्तों विधि नमबर टू, पचास ग्राम आवला प्लस पचास ग्राम जेरा प्लस पचीस ग्राम इलाईची, सब को मिलाकर पीस कर एक एक चमच तीन बार गाई के दूध के साथ फंकी लेने से लाव होता है दोस्तों, दस्त, जहां दोस्तों, आएए आवले के द्वारा हम लोग दस दोस्त को कैसे दूर कर सकते हैं, इसकी भी कुछ एक विधि पर ध्यान देते हैं, विधि नमबर वन, सूखा आवला पीसा हुआ और काला नमक समान मात्रा में मिलाकर जल के साथ आदा चमच की फंकी लेने से दस्त बंद हो जाता है, दस्तों में दो मुरब्य के आवले खान पीने से लाव होता है, ताजा आवलों का रस चार चमच पानी में मिलाकर पीने से भी लाव होता है, दोस्तों, सूखा आवला भिंगो कर इसका पानी भी पिला सकते हैं, दोस्तों, विधि नमबर टू, पीसे हुए सूखे आवले में पानी डालकर पुनह पीसकर लेप बना कर नाभी के चारू और दो इंच के शेत्र में गूल दिवार बना कर इसमें अद्रक का रस भर दें रोगी सीधा सोता रहे इससे पानी जैसे बार-बार हो रहे दस्त बंध हो जाते हैं जहां दोस्तों अगर आपका दस्त पानी की तरह हो रहा है और बार-बार वो बंध हो जा अथाई चमच नित्य दो बार पानी के साथ फंकी लें हर प्रकार के दस्तों में लाव होगा दोस्तों एवं पाचन शक्ती बढ़ेगी पेचिश जिहां दोस्तों दस्तों में आव और रक्त आता हो तो एक बड़ा चमच पीसा हुआ आवला इतने ही शहद में मिलाकर नित्य किसे तीन बार दस दें तक सेवन करें आपको लाव होगा दोस्तों मस्तिश्क की शीतल रहे जार मस्तिश शीतल रहे निंद अच्छी आए इसके लिए आनले का तेल सिर में लगाएं इससे घहने बाल काले और मुलायम रहते हैं मस्तिश्क की कमजोरी जहां दोस्तों नित्य खाली पेट दो नग आउले का मुरब्बा खाने से मस्तिश्क की कमजोरी दूर हो जाती है स्मरण शक्ति बढ़ने के लिए नित्य प्रातव भूखे पेट दो आउले का मुरब्बा खाएं बच्चों को पढ़ाया हुआ याद नहीं रहता बुढ़ापे में जिनके स्मरण शक्ति कमजोर हो गई हो उनके लिए आउले के मुरब्बे का सेवन लावकारी है दोस्तों पेट के रोग दो नग आउले का मुरब्बा नित्य खाने से पेट के रोग नहीं होते हैं पाचन शक्ति वर्धक खाने के बाद एक चमच सुखे आउले के चून की फंकी लेने से पाचन शक्ति बढ़ती है मल बंद कर आता है सोते समय लेने से कब्ज दूर होती है दोस्तों क्रिमी जहां दोस्तों एक औन्स ताजा आउले का रस दो चमच श्रहद मिला कर नित्य दो बार सात दिन तक पीने से क्रिमी नश्ट हो जाते हैं शक्तिवर्धक पीसा हुआ आउला एक चमच दो चमच शहद में मिला कर चाटें उपर से दूद पिएं इससे सदा स्वास्थे अच्छा रहता है दिन भर प्रसन्नता का अनुभव होता है जब ताजा आउले मिलते हुँ तो प्राता आधा कप आउले के रस में दूद चमच शहद और आधा कप पानी मिला कर पिएं उपर से दूद पिएं इससे ठके हुए ग्यानतन्तुओं को उत्तम पोशन मिलता है दोस्तों कुछी दिन नित्य पीने पर शरीर में नई शक्ति और चेतना आएगी जीवन में यौवन की बहार आएगी जो लोग स्वश्त रहना चाहते हैं उन्हें इस प्रकार आउले का रस नित्य पीना चाहिए दोस्तों चाहले जीहां दोस्तों नित्य आउले के दो मुरब्बे खाएं आपके चाहले ठीक हो जाएंगे दोस्तों काया कल्प नित्य सुबह टहलने या व्याया करने के बाद ताजे आउले के पांच चमच रस में तीन चमच शहद मिला कर पियें और दो घंटे तक कुछ भी न ले इस तरह ताजा आउले के रस का सेवन दो महिने तक नित्य करने से काया कल्प हो जाता है दोस्तों सदा स्वस्त और निरोग रहने का यह स्रेश्ट योग है आउला शक्ति का भंडार है इसे हमेशा किसी न किसी रूप में लेते रहें नित्य उप्योग है तो कुछ वीधिय हम आपको बता रहे हैं दोस्तों पहली साग सब्जी में आउला खटाई की रूप में प्रियोग करें नमबर टू आउले की चटनी बना कर खाएं इसके रस में शहद मिलाकर शर्बत की तरह पिएं विधि नमबर तीन आउले का आचार या मुरब्बा बना कर खाएं विधि इसी भी प्रकार से आउले का प्रियोग करते रहें तो स्वास्त अच्छा रहेगा पौश्टिक भोजन के आभाव में होने वाले रोग नहीं होंगे यदि रोग होंगे तो वे भी धूर हो जाएंगे पीसा हुआ आउला दो चमच देशी घी एक चमच शहत तिन चमच मिला कर नियमित कुछ सब्ताह तक खाने से शरीर की काया पलट हो जाती है नव जीवन का संचार होता है चमप्राश आउले से ही बनता है यह थकान नेत्र यक्रित और मस्तिश्क की कमजोरी कमजोरी को धूर करता है दोस्तों विटामिन सी जिहां आउले के 100 ग्राम गुदे में 500- 700 मिलीग्राम विटामिन सी मिलता है एक ताजा आउले में दो संतरों के बराबर विटामिन सी पाया जाता है दोस्तों असकरवी रोग के चलते शरीर के किसी भी भाग से रक्त स्त्राव हो सकता है मसूढे सुझ जाते हैं और रक्त स्त्राव होने लगता है शरीर के हड्डियां अपने आप तूट सकती है इस रोग से ग्रसित व्यक्ति को शरीर में कमजोरी महसूस होती है और वह सोभाव से चिड़चिड़ा हो जाता है यह रोग शरीर में विटामिन C की कमी के कारण होता है आवले का नियमित सेवन करने से सकर्वी रोग से मुक्ति मिल जाती है दोस्तों सिरदर्द दो चमच पीसा हुआ आवला इतने ही घी और शकर में मिला कर सुबह शाम खाएं और उपर से दूद पीएं इससे अनेक प्रकार की सिरदर्द ठीक हो जाते हैं कमजोरी से होने वाले सिरदर्द के लिए प्राता काल खाली पेट दो नग आवले के मुरब्बों का से है थोड़ा सा पानी मिलाकर पीने से लाव होता है दोस्तों ग्लुकोमा जिहां दोस्तों कनखल हरिद्वार के स्वामे रामदेव ने प्राणायाम योग श्रीविर में कहा कि आमलकी रसायन मतलब के आवले का रसायन 200 ग्राम मुक्ता सुक्ति भश्म 10 ग्राम सप्ताम्रित लोख 20 ग्राम इन सबकों मिलाकर एक चमच नित्ते सुबह श्राम खाली पेट पानी के साथ फंकी लेने से ग्लुकोमा में ग्लुकोमा में लाव होता है यह विद्यार्थियों पढ़ने लिखने वालों के लिए भी लाव दायक है दोस्तों तो देखा दोस्तों आपने कि ए इसलिए आउले का सेवन नित्ते कोशिश करें कि हर रोज एक आउला हम किसी भी प्रकार से अपने भोजन में सम्मिलित करें जिससे कि हमारी बोडी के अंदर आउला जाए और हमारे बहुत से विकारों को एक आउला दूर कर देता है दोस्तों जिहां शारीरिक विकारों को दूर कर देता है रोगों को दूर कर देता है तो अगली बार हम कुछ एक और अश्रधियों को लेकर आएंगे दोस्तों कुछ और शोध करके लाएंगे तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार